Good morning to all of you. स्वागत है आप लोगों का रविन एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर। हम लोग पढ़ रहे थे लेखपाल एमसीक्यू श्रृंखला, जिसमें हम लोग दो लेक्चर कर चुके हैं और आज हम लोग तीसरे लेक्चर में उपस्थित हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कलेक्शन के साथ। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, नौ हिंदूवाद के प्रणेता कौन थे? नौ हिंदूवाद के प्रणेता माना जाता है विवेकानंद को। अब इसकी वजह क्या है, क्यों माना जाता है इनको? एक्चुअल में जो 19वीं शताब्दी के सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन थे, उनमें विवेकानंद यानी जो इनका रामकृष्ण मिशन था, तो इनकी विचारधारा क्या थी? ये एक्चुअल में मानते थे मूर्ति पूजा को, है ना, मूर्ति पूजा को भी मानते थे और ये बहुदेववाद को भी मानते थे, बहुदेववाद को भी मानते थे। जबकि और भी जो है समाज सुधारक दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, वो इसे नहीं मानते थे। तो ये मानते थे, इसको इन्होंने समर्थन दिया। और इसके पीछे लॉजिक क्या दिया कि ईश्वर जो होता है साकार और निराकार, साकार और निराकार दोनों रूप हैं इसके। तो साकार और निराकार दोनों हैं और इसकी अनुभूति विभिन्न प्रतीकों के रूप में भी की जा सकती है। क्या कहते हैं? ईश्वर की अनुभूति विभिन्न प्रतीकों के रूप में की जा सकती है, विभिन्न प्रतीकों के रूप में की जा सकती है, प्रतीकों के रूप में की जा सकती है। तो इसीलिए वो प्रतीक के रूप में ये मूर्ति पूजा को सपोर्ट करते हैं। तो इसीलिए 19वीं शताब्दी के नौ हिंदू जागरण का संस्थापक इन्हें कहा जाता है। तो यही है नौ हिंदूवाद, ठीक है। तो हिंदू धर्म में मूर्ति पूजा होती है और इन्होंने मूर्ति पूजा और बहुदेववाद को स्वीकार किया है, इसीलिए इनको नौ हिंदूवाद का प्रणेता बोला जाता है। तो आंसर सी होगा। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। दूसरा क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अठारह सौ नवासी में अहमदिया आंदोलन को किसने शुरू किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिर्जा गुलाम अहमद। और ये जो मिर्जा गुलाम अहमद थे ये काफी उदार थे, इसलिए ये अपने आप को हिंदू देवता कृष्ण का अवतार बोलते थे। ये ये मुस्लिम लेकिन हिंदू देवता कृष्ण का अवतार अपने आप को मानते थे, तो ये काफी लिबरल थे, ठीक है। और इन्होंने अपने आप को मेहदी और मसीहा बोला है।
बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन स्क्रीन पर, समाज सुधारों से संबंधित लॉर्ड विलियम बेंटिक का प्रमुख कार्य क्या था? हम सब जानते हैं ये सती प्रथा पर प्रतिबंध है ना, ये अठारह सौ उनतीस का इन्होंने एक एक्ट तैयार करवाया था और उसका रेगुलेशन नंबर 17 के द्वारा सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया गया था। अगला, महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? तो महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Question number five, Carl Sleeman किस प्रथा के उन्मूलन से संबंधित था? तो ये था ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित, ठीक है, तो आंसर डी। फटाफट अगले क्वेश्चन नंबर सिक्स पर पहुंचते हैं। यंग बंगाल आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट, यंग बंगाल आंदोलन, इसमें एक ऑप्शन छूट गया, हेनरी विवियन डेरोजियो के द्वारा चलाया गया था बंगाल में, ठीक है। यंग बंगाल आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट है। सती प्रथा की समाप्ति का विरोध करने वाला भारतीय नेता कौन था? सती प्रथा की समाप्ति का विरोध है, ध्यान से पढ़िएगा, सती प्रथा का विरोध नहीं है, उसकी समाप्ति का विरोध है, इसको हम सर्कल कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका विरोध किया था जो राजा राम मोहन राय का विरोधी था, और ये थे राजा राधाकांत देव, ये विरोधी थे राजा राम मोहन राय के विचारों के, और इसलिए ये सती प्रथा का भी विरोध इसने किया था। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतरजाति एवं विधवा पुनर्विवाह से संबंधित अठारह सौ बहत्तर का अधिनियम क्या कहलाता है? तो अठारह सौ बहत्तर का यह अधिनियम जो होता है ये ब्रह्म मैरिज एक्ट के नाम से जाना जाता है। अंतरजाति एवं विधवा पुनर्विवाह से संबंधित है ना, इंटरकास्ट मैरिज और विडो रीमैरिज से संबंधित एक एक्ट तैयार किया गया था अठारह सौ बहत्तर का, उसे ब्रह्म मैरिज एक्ट के नाम से भी जाना जाता है। थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतरराष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ? ये अडयार में था। कहाँ था? अडयार में। अठारह सौ बयासी में इसे खोला गया था। ये कहाँ है? भारत में। अठारह सौ बयासी में कहाँ है? भारत में, मद्रास में पड़ता है, ठीक है। ये अगला क्वेश्चन देखते हैं। सत्य शोधक समाज मंडल की स्थापना बहुत इंपॉर्टेंट, ज्योतिबा फुले ने। सत्य शोधक है ना, ये ज्योतिबा फुले का आंदोलन था, ठीक है। तो इन्होंने सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन था। इसका अगर आपको पीडीएफ लेना है तो कहाँ मिलेगा? दो जगह मिलेगा। नंबर एक, ये मिलेगा राविन एकेडमी के, राविन एकेडमी के ऑफिशियल ऐप पर, एप्लीकेशन पर। ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, प्ले स्टोर में मिल जाएगा। वहां से आप इसको डाउनलोड करके अपने फोन पर लॉगिन कर लीजिए, वहां इसके पीडीएफ मिलेंगे। दूसरा, हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको ये चीजें, इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम चैनल आप उससे आप जुड़ जाइए और हमारे एप्लीकेशन को भी आप इंस्टॉल कर लीजिए, वहां पर इसके पीडीएफ तो मिलेंगे मिलेंगे। और एक चीज आपको मैं और दूंगा अपने एप्लीकेशन पर, आपको इससे ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तो आपको हमारे एप्लीकेशन पर ये रोज क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं, करंट अफेयर के भी क्वेश्चन मिलेंगे और भी क्वेश्चन। तो यूट्यूब पे तो हम केवल 10 क्वेश्चन लेके आते हैं, अगर आपको और ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो आप हमारे रॉबिन एकेडमी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लें प्ले स्टोर पे। और हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अपने एप्लीकेशन और टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, वहां से डायरेक्ट भी आप वहां पर पहुंच सकते हैं। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं फिर अगले क्लास में ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। पुनः धन्यवाद।